तो गाइज़ यहाँ पर मैंने टाइपिंग करके तेईस सौ पिछहत्तर रुपये कमाए हैं। अब यहाँ पर मैं आपको विड्रॉ करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ पर मैं अपना अमाउंट डाल देता हूँ तेईस सौ पिछहत्तर और इसको प्रोसीड कर देता हूँ। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पर अब मुझे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर मैं डालूंगा। तो यहाँ पर मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ओटीपी आ चुका है। अब मैं फटाफट से इस ओटीपी को डाल दूंगा और यहाँ पर ये टाइप करके इस ओटीपी को और यहाँ से मैं प्रोसीड कर देता हूँ। ठीक है, अब ये मेरे अकाउंट में जितना ही पैसा है चला जाएगा। सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं अभी हम आ चुके हैं अपनी mobile की स्क्रीन पर। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना प्ले स्टोर ऑन करना है। उसको ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च पे जाना है। सर्च पे जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको डाल देना है फुटवर्क। ठीक है, फुटवर्क जो एप्लीकेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आपको सिंपली इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको इसको ओपन करना है। अब ओपन करने के बाद यहाँ पर आपका जो पहला मेथड रहेगा वो आपका यहाँ पर रहेगा चूज वीडियो लैंग्वेज। आप किस लैंग्वेज में यहाँ पर जो है काम करेंगे, इंग्लिश और हिंदी, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ, गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर मैं अपना mobile नंबर और ओटीपी डालूंगा। तो फटाफट से मैं अपना mobile नंबर यहाँ पर डाल के दिखा देता हूँ और ओटीपी भी यहाँ पर जनरेट करूँगा। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने अपना mobile नंबर डाल दिया है। अब यहाँ पर मेरे पास ओटीपी आएगा, मैं इस ओटीपी को भी यहाँ पर डाल दूंगा। ठीक है, ओटीपी आपके सामने आ चुका है सेवन नाइन वन नाइन। ठीक है, इसको मैं वेरीफाई कर दूंगा। वेरीफाई करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर ये हमारा वेलकम कर रहे हैं, जहाँ पर अब मुझे सबसे पहले क्या करना है, प्रोफाइल को कंप्लीट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, फटाफट से अपनी ये सारी प्रोफाइल कंप्लीट करूंगा आप सभी के सामने। तो अब यहाँ पर मुझे सबसे पहले क्या करना है, अपनी पर्सनल डिटेल फिल करनी है। तो सिंपली मैं इस पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर अपना नेम डाल दूंगा। तो आपके सामने मैं यहाँ पर इसको इस तरीके से यहाँ पर नेम डाल के इसको नेक्स्ट कर देता हूँ। फुल नेम डालने के बाद यहाँ पर मुझे अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। अब यहाँ पर मैं अपनी डेट ऑफ बर्थ भी डाल देता हूँ। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद अब मैं इसको सिंपली नेक्स्ट कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पर मुझे अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, देन उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर मुझे अपना ईमेल एड्रेस डालना है, तो मैं फटाफट से ईमेल एड्रेस डाल देता हूँ। ईमेल एड्रेस डालने के बाद मैं सिंपली इसको नेक्स्ट करूंगा। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर मुझे अपनी सिटी के बारे में बताना है, जहाँ पर भी मैं रहता हूँ उस सिटी को डाल देता हूँ मैं फटाफट से। अब तो सिटी यहाँ पर मैंने डाल दिया। अब मेरा नेक्स्ट स्टेप है, यहाँ पर मुझे किस लैंग्वेज में बोलना है, तो यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ अपनी लैंग्वेज, जो जो लैंग्वेज मुझे आती है। तो इंग्लिश और हिंदी मुझे यहाँ पर बोलनी आती है और इसी लैंग्वेज में मैं यहाँ पर काम करना चाहता हूँ। तो सिंपली मैं इसको नेक्स्ट कर दूंगा। उसके बाद मुझसे यहाँ पर ये पूछ रहे हैं आपके पास क्या लैपटॉप है या फिर नहीं है, और ये ऑप्शनल है सम जॉब्स के लिए। तो ठीक है, यहाँ पर मैं इसको नो कर देता हूँ क्योंकि मैं तो यहाँ पर आया हूँ mobile से जॉब करने के लिए, और जिनके पास लैपटॉप है वो इसको येस पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद मैं इसको नेक्स्ट पर क्लिक करूंगा। देन एजुकेशन डिटेल अपनी यहाँ पर फिल करनी है, तो यहाँ पर मैं अभी करंटली क्या हूँ, क्या एजुकेशन है मेरी, वो यहाँ पर बताना है। तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर जो है अपनी कंप्लीटेड एजुकेशन के बारे में आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर स्टूडेंट एज ए यहाँ पर काम करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। तो मैं स्टूडेंट डाल देता हूँ और इसको सिंपली नेक्स्ट कर देता हूँ। अब इन्होंने मुझसे पूछा है आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर मैं अब डाल देता हूँ अपनी सेलेक्ट करके। फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर आपके टेंथ पास है या फिर ट्वेल्थ पास है, आप अपने हिसाब से यहाँ पर डाल सकते हैं, या फिर अदर क्वालिफिकेशन है आप अदर्स चूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर जो है टेंथ प्लस डाल देता हूँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर मोस्टली जो है बहुत मतलब कि अट्ठारह साल वाले लोग ही आते हैं यहाँ पर, तो मैं इसलिए यहाँ पर टेन प्लस डाल के दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो इसको मैं नेक्स्ट कर देता हूँ और यहाँ पर अब आपका नेक्स्ट ऑप्शन आ जाता है what is your field of education. तो यहाँ पर आपने किस फील्ड से एजुकेशन की है उसके बारे में बताना है। तो यहाँ पर जो भी आपकी स्ट्रीम है वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेना, कंप्यूटर साइंस या फिर एनी डिग्री डिप्लोमा जो भी आपने किया है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जो है इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ अदर्स पे और यहाँ पर मैं सिंपली इसको नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। प्रोफेशनल डिटेल आपको यहाँ पर डाल देनी है, आपको कितने साल का एक्सपीरियंस है या फिर फ्रेशर है, तो ये यहाँ पर मैं डाल देता हूँ नो एक्सपीरियंस, मुझे कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, और इसको नेक्स्ट कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको बताना है what was your last drawn monthly salary. तो यहाँ पर फ्रेशर हो तो आपको क्या करना है, जीरो डाल देना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। What was your last job type, आपकी लास्ट जॉब कौन सी थी, तो यहाँ पर अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पर आप work from home डाल सकते हैं, या फिर आपने कोई भी जॉब की हो पहले उसके बारे में इन्होंने पूछा है, तो यहाँ पर मैं सिंपली टाइप करूंगा what was your last job type. तो यहाँ पर मैं not applicable पे क्लिक करके इसको नेक्स्ट पे क्लिक कर दूंगा। Select all field in which you have telecalling experience, किस मतलब कि फील्ड में आपको टेलीकॉलिंग का एक्सपीरियंस है, insurance, finance, banking, education, health care, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर फ्रेशर हो तो यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। इतना करने के बाद अब यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है सेलिंग कॉलिंग का एक्सपीरियंस कितना है, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर अगर आप फ्रेशर हैं तो आप जो है इसको नो पे क्लिक कर देना कि आपको कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, और इसको नेक्स्ट पे क्लिक करना। अब यहाँ पर आपका फोर्थ स्टेप है प्रेफरेंस का, तो यहाँ पर आपको बताया इन्होंने what is your preferred job type at footwork. तो यहाँ पर आप किस टाइप की जॉब करना चाहते हैं, फुल टाइम या फिर पार्ट टाइम। अगर आप पार्ट टाइम करना चाहते हैं तो चार से पाँच घंटे आपको पर डे यहाँ पर देने होंगे। अगर फुल टाइम करना चाहते हैं तो नौ घंटे आप यहाँ पर काम कर सकते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल मैं पार्ट टाइम जॉब करना चाहता हूँ तो मैं चार से पाँच घंटे करके इसको आगे के लिए प्रोसीड कर देता हूँ। और यहाँ पर इतना काम होने के बाद ये कि मेरे चारों स्टेप यहाँ पर भर चुके हैं और ये राइट का साइन यहाँ पर आ चुका है। अब मैं इसको सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर दूंगा। इतना करने के बाद अब मैं चलूंगा अपने नेक्स्ट स्टेप पे, जहां पर आप देख सकते हैं your profile has been created, complete your training to get certified as telecaller and start earning. तो यहाँ पर अब मुझे इसे सिंपली नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पर जो है ट्रेन करने के लिए ये मुझे क्या करेंगे, ट्रेनिंग देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, स्टार्ट ट्रेनिंग पे क्लिक करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको ये ऑडियो और वीडियो देख लेनी है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना और इस वीडियो में आपको जो है एनिमेशन के थ्रू चीज़ों के बारे में पता चलेगा किस तरीके से यहाँ पर आपकी ट्रेनिंग होगी। ओके, इतना करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर स्टार्ट ट्रेनिंग पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपसे ये तीन ऑप्शन पूछ रहा है, क्या आपके नेटवर्क ठीक है, क्या आप एक ऐसी जगह बैठे हो जहाँ पर आपका कोई भी बैकग्राउंड साउंड तो नहीं आ रहा, कोई भी शोर वगैरह तो नहीं आ रहा, ठीक है। तो ऐसे कमरे में आपको यहाँ पर बैठना है ताकि कोई भी शोर शराबा ना हो। और उसके साथ यहाँ पर आपके पास हेडफोन्स या फिर हेडसेट होना चाहिए माइक के साथ, ठीक है। तो आजकल सभी के पास हेडफोन्स होते हैं और उसमें माइक भी होता है, तो एक अच्छा सा अपना हेडफोन रखना अपने पास, ठीक है। तो इस पर हमें क्या करना है, क्लिक कर देना है तीनों पर। हमारे पास ये तीनों चीज़ हैं और मैं इसको कंफर्म पे क्लिक कर लूँगा, ठीक है। इतना करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी मेरी ज़ीरो परसेंट प्रोफाइल कंप्लीट है, यानी कि कुछ भी मैंने अभी यहाँ पर नहीं किया है। तो अब मैं इसको आपको हंड्रेड परसेंट प्रोफाइल कंप्लीट कराता हूँ। तो किस तरीके से करना है, तो सिंपली आपको क्या करना है, गेटिंग स्टार्टिंग विद फुटवर्क पे आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो मैं इस पर क्लिक करूंगा। अब यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले मुझे वीडियो देखनी है ट्रेनिंग की, उसके बाद यहाँ पर ट्रेनिंग डॉक्यूमेंट को रीड करना है। तो मैं सबसे पहले इस पर क्लिक करूंगा और क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक वीडियो चलेगी जिसे मुझे देखना होगा। तो इस वीडियो को आपको भी देख लेना है, ठीक है, जहाँ पर इन्होंने बताया हुआ है सारी चीज़ों के बारे में। तो ये 10 मिनट की वीडियो है, आपको किस तरीके से यहाँ पर टेलीकॉलिंग का वर्क करना होगा। बहुत अच्छी जॉब है, हंड्रेड परसेंट जेन्युइन है। आपको इस वीडियो में सारी चीज़ें बता दी जाएगी, आप इसको बिल्कुल अच्छे से पढ़ लेना। इस कंपनी के बारे में इन्होंने बताया है और किस तरीके से आपका काम रहेगा वो सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ पर डिटेल में बताई है, ठीक है। इसको आपको देखकर अगला स्टेप आपको क्या करना है अभी मैं बताता हूँ। इसको मैं बैक कर लेता हूँ। इतना करने के बाद आपको रीट्रेनिंग डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कुछ डॉक्यूमेंट दिए जाएंगे जिसको आपको पढ़ लेना है, क्योंकि आगे जाके जो है टेस्ट में ये पूछेंगे, बट कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी आप इसको पढ़ लेना क्योंकि आप इस कंपनी में काम करोगे और टेस्ट तो मैं करा ही दूंगा खैर क्लियर, लेकिन फिर भी आपको इसको पढ़ लेना है ताकि थोड़ी नॉलेज हो जाए, ठीक है, काम की आपको। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर सारी चीज़ों के बारे में बताया, आप कितना पैसा यहाँ पर आप कमा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको एक बार जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर अर्निंग के बारे में इन्होंने बताया कि आप हफ्ते में अगर पार्ट टाइम करते हैं तो यहाँ से आप देख सकते हैं your earning will be between I N R चार हज़ार से लेकर आप आठ हज़ार रुपये पर मंथ यहाँ पर कमा सकते हैं, ठीक है। उसी के साथ यहाँ पर आप कितना काम डेली उस पर करेंगे उसके बारे में इन्होंने यहाँ पर बताया, ठीक है। उसके साथ यहाँ पर अभी मैं आपको लेकर चलता हूँ थोड़ा सा नीचे की साइड और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा इसके रिक्वायरमेंट, एक्सपेक्टेशन और मैक्सिमाइजिंग इन्होंने यहाँ पर बताया हुआ है। आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन होना चाहिए, इंग्लिश या फिर हिंदी इनमें से कोई भी एक लैंग्वेज अगर आपको आती है तो आप इसमें एलिजिबल है करने के लिए। टारगेट आपका कितना रहेगा वो सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ पर बताई है, ठीक है। तो ये जो पीडीएफ है अगर आप इसको अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपको सारी चीज़ें डिटेल में समझ में आ जाएगी कि कंपनी को आखिर आपसे क्या चाहिए, आप कितना काम यहाँ पर कर सकते हैं और कितना पैसा आप यहाँ पर कमा सकते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें पढ़ने के बाद अभी मैं आपको बैक लेके चलता हूँ। अगर आपने ये दोनों चीज़ें कंप्लीट कर ली है, यानी कि वीडियो देख लिया है और डॉक्यूमेंट को अच्छे से पढ़ लिया है, तो आपको अब क्या करना है, कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपसे क्विज पूछा जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, इन सभी के जवाब देने हैं, ठीक है।
तो गाइज अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से आपको इस क्विज को कंप्लीट करना है। तो यहाँ पर जितने भी मैंने आंसर आपको दिए हुए हैं आपको इसी तरीके से यहाँ पर कंप्लीट करना है। और ये अभी आपका सिर्फ क्विज टेस्ट है, अभी यहाँ पर आपका मॉक टेस्ट भी कराऊंगा, उसके लिए भी बताऊंगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्वेश्चन जो है आपको सब सेम ही दिखेंगे, बस ये ऊपर नीचे दिख सकते हैं आपको, तो आंसर सभी के सेम होंगे। तो आप अच्छे से देख लीजिए। यहाँ पर आपका पहला क्वेश्चन जो है उसका आंसर जो रहेगा आपका शीप रहेगा। सेकंड वाले क्वेश्चन का आपका यहाँ पर फ्लेक्सिबल टेली कॉलिंग जॉब्स रहने वाला है। थर्ड का आपका यहाँ पर submit the application of your first job via app, तो यहाँ पर आपका ये रहेगा। फोर्थ क्वेश्चन का आपका यहाँ पर speak in pleasant voice with modulation रहने वाला है। उसके बाद यहाँ पर आपका फिफ्थ क्वेश्चन जो रहेगा उसका आंसर रहेगा payment are proceed on Friday every week, ठीक है। सिक्स्थ वाले का आपका यहाँ पर रहेगा four plus hour a day of six days per week. और उसके बाद सेवन जो आपका लास्ट क्वेश्चन है उसका रहेगा गुड कम्युनिकेशन स्किल। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, इसको सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कंप्लीटली मेरा ये मॉड्यूल टेस्ट यहाँ पर हो चुका है। तो प्रोग्रेस अपडेट के बाद यहाँ पर मैं सिंपली क्या करूंगा, ओके बटन पे क्लिक कर दूंगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास टिक आ चुका है, ठीक है, ग्रीन कलर का, यानी कि मेरा ये कंप्लीट हो गया और मेरी 14% यहाँ पर प्रोफाइल कंप्लीट हो चुकी है। तो गाइज अब हम चलते हैं अपने सेकंड वाली ट्रेनिंग की तरफ, जहां पर आपकी सॉफ्ट स्किल ट्रेनिंग रहने वाली है। तो इसको किस तरीके से आपको कंप्लीट करना है आइए आप वो देख लेते हैं। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको इसकी ट्रेनिंग वीडियो देखनी है। तो इसी तरीके से आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपकी ट्रेनिंग वीडियो चलने लगेगी, ठीक है। इस ट्रेनिंग वीडियो को आपको पूरा देखना है एंड तक, जिसमें आपको सारी चीज़ें बिल्कुल डिटेल में ये लोग बताएंगे आपको किस तरीके से यहाँ पर काम करना है। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी, यहाँ पर काम करने का तरीका समझ में आ जाएगा, ताकि आपसे आगे जाके कोई भी गलती ना हो, ठीक है। तो इसको अच्छे से देख लेना इस ट्रेनिंग को। तो इतना करने के बाद जब आप इस ट्रेनिंग को देख लेंगे तो आप यहाँ पर जो है इसके डॉक्यूमेंट भी पढ़ लेना। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो है सॉफ्ट ट्रेनिंग स्किल्स के बारे में बताया जाता है, जहाँ पर आप इसको अच्छे से चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर brand name, customer name, product name, product की नॉलेज क्या होगी, क्योंकि कस्टमर की जो भी क्वेरीज होगी उस प्रोडक्ट से होगी रिलेटेड, तो उसके बारे में ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको बताई है। और ये हंड्रेड परसेंट जेन्युइन जॉब है, अच्छे से इस चीज़ को पढ़ लेना, ठीक है। इतना करने के बाद आपको सिंपली बैक कर देना है। जब आप ये दोनों चीज़ें कंप्लीट कर लो उसके बाद आपको क्या करना है, इसको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपका जो टेस्ट है वो किस तरीके से पूरा करना है अब मैं वो समझाता हूँ। तो गाइज यहाँ पर अब आप देख सकते हैं जो जो यहाँ पर मैंने आंसर आपको दिए हैं वैसे ही आपको यहाँ पर करने हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो पहले क्वेश्चन का आंसर है वो यहाँ पर ऐसा देखने को मिल जाएगा। और इसमें भी जो है आपके डिफरेंट दिखाएंगे क्वेश्चन, मतलब कि ऊपर नीचे होंगे लेकिन होंगे सब सेम ही, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, ऊपर नीचे क्वेश्चन आ सकते हैं आपके, बट हंड्रेड परसेंट सेम ही होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको जो जो मैंने यहाँ पर टिक लगाए हैं आंसर पे, आपको भी इसी तरीके से यहाँ पर लगा देना है। तो मैं आराम आराम से आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर यहाँ पर दिखा रहा हूँ, तो आप इसको अच्छे से देख सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से आपको यहाँ पर करना है। और एक चीज़ का ध्यान रखना कि ये जो क्वेश्चन आपसे जो आंसर ये पूछ रहे हैं इनमें भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको आगे ज़रूरत पड़ेगी, तो इसको पढ़ पढ़ के करना ताकि आपके समझ में भी आए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारे क्वेश्चन के आंसर इस तरीके से आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। ओके, ये देखिए यहाँ पर।
ये इस तरीके से आपको ये सारे क्वेश्चंस के आंसर यहाँ पर मैंने दे दिए हैं, ठीक है। इसको करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सबमिट जैसे आप करेंगे तो यहाँ पर आपका टेस्ट पास हो जाएगा। You have successfully completed training module, आपको ओके पे क्लिक करना है। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी प्रोफाइल जो है यहाँ पर 28% कंप्लीट हो चुकी है। अब इतना करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे ही हमने ये स्टेप वन और स्टेप टू ट्रेनिंग कंप्लीट करी, थर्ड वाली यहाँ पर अनलॉक हो चुकी है। इसी तरीके से आपको सारी की सारी ये प्रोफाइल कंप्लीट करके यहाँ पर हंड्रेड परसेंट करके यहाँ पर आपको फाइनल टेस्ट देना होगा। और इसके बारे में आप मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से आप इस टेस्ट को क्लियर करेंगे। तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो बनाया है जिसमें आपको ये टोटल पूरा का पूरा टेस्ट मैंने दिया हुआ है। पाँच मिनट की वो वीडियो है, आपको उसको जाके देखना है और उस वीडियो को देख देख कर आपको इस टेस्ट को कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पर एक काम और करना है। एक प्लेटफॉर्म है टोलूना, जहाँ पर मैं अभी आपको लेकर चलूंगा, उसके बारे में बताऊंगा आपको। उसका रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन का करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपल उसका स्क्रीनशॉट लेके मुझे इंस्टाग्राम पर भेज देना है और जो भी ये स्क्रीनशॉट वहां पर मुझे भेजेगा उसी को ये टेस्ट की वीडियो मिल जाएगी। पूरा टेस्ट मैंने लाइव वहां पर दिखाया, आप आसानी से इस टेस्ट को पास करके यहाँ पर अर्निंग कर सकते हैं, ठीक है। अब किस तरीके से यहाँ पर रजिस्टर करना है आइए वो भी देख लेते हैं। और इससे पहले आपको मैं एक और चीज़ बता देता हूँ यहाँ पर आपकी अर्निंग के बारे में। तो अभी हम यहाँ पर होम पेज पर हैं और आपको अर्निंग किस तरीके से यहाँ पर शो होगी, तो यहाँ पर आपको अर्निंग वाले ऑप्शन पे जाना है। जैसे कि मैंने आपको अपने यहाँ दिखाया था जिस तरीके से मैं यहाँ पर अर्निंग करता था, तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर अर्निंग आपकी किस तरीके से रहेगी। तो आपको यहाँ पर अर्निंग वाले सेक्शन पे आ जाना है। तो अपना केवाईसी सबसे पहले यहाँ पर कर लेना ताकि आपका बीस परसेंट का जो टीडीएस लगेगा वो डिडक्ट हो जाए, ठीक है। जो भी आपकी कंपनी पेमेंट करेगी उसमें जो टीडीएस होता है वो आपका डिडक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर केवाईसी जो है आप अपना पूरा का पूरा कंप्लीट कर लेना और जितनी भी पेमेंट होगी आपको यहाँ पर बैलेंस शो हो जाएगा, ठीक है। जितना भी आप काम करेंगे, कितनी अर्निंग यहाँ पर आपकी हो रही है, विड्रॉ आप यहाँ पर कितना कर रहे हैं, पूरी ट्रांजैक्शन डिटेल आपकी यहाँ पर आ जाएगी। ये फ्रेश तरीके से मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो, वरना मैं अपने ओल्ड अकाउंट से भी दिखा सकता था, ठीक है। तो ये अच्छे से आप देख लीजिए। और इसके साथ साथ यहाँ पर आपको मैं प्रोफाइल दिखा देता हूँ। इस तरीके से आप अपनी प्रोफाइल बना सकते हैं, जहाँ पर आपको सर्टिफाइड और वन मंथ विद फुटवर्क का यहाँ पर जो है टेन कॉल जो भी यहाँ पर कंप्लीट करेंगे आप, तो यहाँ पर आपका जो है अचीवमेंट भी मिल जाएगा, जिससे आपकी पेमेंट भी इंप्रूव होगी, इंक्रीज होगी, ठीक है। उसके साथ यहाँ पर आप अपनी लैंग्वेज यहाँ पर आपने सेलेक्ट कर ही ली थी, कितना आप यहाँ पर काम कर रहे हो उसके स्टेट्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसी तरीके से आपका यहाँ पर काम रहेगा। और आप किस तरीके से जॉब फाइंड करेंगे, कौन-कौन सी कॉलिंग पे आपको जॉब करनी है, तो आपको सिंपली जॉब वाले सेक्शन पे जाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी मैंने कोई भी टेस्ट पास नहीं किया है तो इसलिए यहाँ पर शो नहीं हो रहा है। जैसे आप टेस्ट पास करेंगे यहाँ पर कॉल्स की लाइन लग जाएंगी, आप उन कॉल्स को अटेंड कर करके यहाँ पर दो सौ ढाई सौ रुपये हर कॉल के यहाँ पर कमा सकते हैं। बहुत अच्छी जॉब है। इसको किस तरीके से करना है पूरा प्रोसेस मैंने आपको सेकंड वाली वीडियो में दिखाया है, जिसका लिंक आपको इंस्टाग्राम पे मिल जाएगा।